श्रीमाँ सारदादेवी के जीवन की कुछ घटनाओं का संकलन। श्री maa ने कहा था, देखो, सब कहते हैं कि मैं राधु राधु ही करती रहती हूँ। मुझे उससे बहुत लगाव है। यहाँ लगाव यदि न होता तो ठाकुर के शरीर त्याग के पश्चात यहाँ देह न रहती। अपने काम के लिए ही राधु राधु कराकर यहाँ देह रखी है। जब उसके ऊपर से मन चला जाएगा, तब फिर यह देह भी नहीं रहेगी। सन 1920 की फरवरी के अंत में काला ज्वर रोग से आक्रांत हो श्री maa कोलकाता आई। चिकित्सकों की आप्राण चेष्टा के बावजूद बीमारी भोगते भोगते श्री maa क्रमशः शीर्ण होने लगी और देखने में आया कि राधु के ऊपर से भी श्री maa का मन क्रमशः उठता जा रहा है। स्वयं ही वे एक दिन बोली, अब मन सर्वदा उन्हें चाहता है, अन्य कुछ भी अब अच्छा नहीं लगता। यह देखो ना, राधु को कितना प्यार करती थी, उसकी सुख सुविधा के लिए कितना कुछ किया। अब सब उलट गया है, उसके सामने आने से बेजार लगता है। अपने काम के लिए ही ठाकुर ने इतने समय इन सबके माध्यम से मन को उतार कर रखा था, अन्यथा उनके चले जाने के पश्चात मेरा रह पाना क्या संभव होता। आखिरकार श्री maa ने एक दिन साफ-साफ कहा, शरद से कहो कि उन्हें जयराम बाटी भेज दे। सेविका ने पूछा, उन्हें भेजने को क्यों कह रही हैं? राधु को छोड़कर रह पाएंगी? श्री maa ने दृढ़ स्वर में कहा, खूब रह पाऊंगी, मन को उठा लिया है। सब कुछ सुनकर सारदानंद जी ने भारी हृदय से कहा, तो फिर माँ को अब और नहीं रख पाएंगे। राधु पर से जब उन्होंने अपना मन हटा लिया है तो अब और कोई आशा नहीं है। देह त्याग के कुछ दिन पूर्व एक भद्र महिला से श्री maa ने कहा, यदि शांति चाहती हो बेटी तो किसी का दोष मत देखो, देखना है तो अपने दोष देखो, जगत को अपना बनाना सीखो, पराया कोई भी नहीं है, यह संसार तुम्हारा है। इस संसार के लिए यही उनकी अंतिम वाणी थी। और सभी को दे गई हैं आशीर्वाद, जो आए हैं, जो नहीं आए और जो आएंगे। मेरी समस्त संतानों को कह देना, मेरा स्नेह, मेरा आशीर्वाद सब पर है। अंतिम दिन 4 श्रावण 1327 बंगाब्द, 21 जुलाई 1920, समय रात 1:30 बजे, मंगलवार।